कि जिस तरीके से परमिशन नहीं दी गई, आप लोगों ने आंदोलन की परमिशन मांगी और शांतिपूर्ण तरीके से आप करने वाले थे, तो क्या ऊपर से आदेश होगा कहीं ना कहीं भोपाल से कि परमिशन न दी जाए, क्या लग रहा है आपको?
निश्चित तौर पर सर ये बात ऊपर तक तो ज़रूर गई होगी, क्योंकि जिस प्रकार से हमारे साथ कल से बिहेवियर हो रहा है तो उनको ये लग रहा है कि कहीं ये लोग हमारे बिना परमिशन के भी कोई कार्यक्रम ना कर दें। और जिस प्रकार से पुलिस बल का उपयोग किया जा रहा है, पुलिस बल के माध्यम से हमको लगातार फ़ोन आ रहे हैं कि सर आप लोग कुछ करने वाले हो क्या, या कर रहे हो क्या, या नहीं करने देना है, तो उसके लिए हमको बोला जा रहा है कि आपको अगर आप बैठोगे तो हम आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई करेंगे। तो सर आप आप ही सब कुछ जानते हैं, आपको सबको मालूम है, हालांकि जनता जो देख रही है वो भी मालूम है कि सर संवैधानिक रूप से हम अपनी विद परमिशन कभी भी अपनी आवाज़ को सरकार के सामने रख सकते हैं। और हम ये नहीं कह रहे हैं सर कि किसी बंदे पर ब्लेम लगा रहे हैं, कि किसी का नाम ले रहे हैं कि यार यही दोषी है। हम तो उनसे निष्पक्ष जांच की मांग कर रहे हैं सर। अगर आप मामले को समझेंगे तो कुछ लोगों को शायद ये लग रहा है कि कुछ लोग के नाम आएंगे या कुछ लोग को अंध कर दिया जाएगा या व्यापक। हम नहीं बोल रहे पीबी खराब है, हम नहीं बोल रहे सरकार ने घोटाला करवाया है, हमने कभी ये नहीं बोला कि पीबी घोटाला किसी ने करवाया है। हम ये बोल रहे हैं पीबी में घोटाला हुआ है, ये किसी के माध्यम से हुआ है, जांच कौन करेगा सर? हम करेंगे? कौन करेगा? सरकार करेगी ना। तो मांग हम किससे करेंगे? सरकार से करेंगे। तो हम उनसे ये कह रहे हैं कि निष्पक्ष जांच की जाए, क्योंकि हमारे साथ सर देखो कम से कम 900 बच्चों के हमारे पास प्रिंट आउट रखे हुए हैं सर, जिन्होंने हमको आंसर शीट लिखाई ला के दिखाई है। आंसर लगाए कुछ आते हैं, आता कुछ और है। उन्होंने आंसर लगाए हैं, वहाँ पे नॉट आंसर आ रहा है। सुबह पेपर का, रात को पेपर का जो रिजल्ट आता है, पुलिस भर्ती की बात करें तो वहाँ पर क्या आ रहा है, रिजल्ट क्वालिफाइड, सुबह नॉट क्वालिफाइड है, नॉट उल्टा हो जा रहा है। तो कहीं ना कहीं यहाँ मिस्टेक तो है सर, तो उस मिस्टेक की जांच कौन करेगा? हम करेंगे, हम तो करवाएंगे ना, हम मांग रखेंगे। तो सर हमारे पास छात्र जब आता है, रोता है, गिड़गिड़ाता है सर, बाहर से बहुत सारे कॉल्स आते हैं। कुछ लोग के सर सीधे सीधे स्टेटमेंट है कि सर अगर इस बार हम लोग हम लोग निष्पक्षता नहीं बरती गई तो हम ना तैयारी करेंगे और आत्महत्या कर लेंगे। जरूर आपके सामने खबरें आएंगी सर, आती भी रही हैं, अब और ज़्यादा आएंगी कि बच्चों ने फांसी लगा ली, क्योंकि सर उसके पास चारा कुछ भी नहीं है। वो परीक्षा क्यों देता है? क्योंकि वो पास होके कुछ ना कुछ बने, और जब मेहनत करता है और उसको पास होने के बाद लगता है कि अरे पेपर तो, देखो सर आरोप लगाए जा रहे हैं पेपर बिक रहा है, भाई बिक रहा है, बेचे जा रहे हैं, अगर ये आरोप आ रहे हैं तो आप लोग जांच तो करो कम से कम, हमारे सामने आओ उस चीज़ को, हम ये मांग कर रहे हैं सर।
बिल्कुल